मेरा आप सभी को हाथ जोड़कर नमस्कार। मेरा नाम है राजेश। मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था सात चक्रों के बारे में। आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको उनको जागृत कैसे करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले चक्र से, जिसका नाम है मूलाधार चक्र, जिसको हम रूट चक्र के नाम से जानते हैं। इसका उच्चारण हम लय के साथ करेंगे और अपना पूरा ध्यान रूट चक्रा पर ध्यान केंद्रित करेंगे। इसके जागृत होने पर हमारे अंदर एक तरह से वीरता आती है और हम बहुत सारा आनंद महसूस करते हैं। जो अगला जो चक्कर है स्वाधिष्ठान चक्र, उसका उच्चारण हम वह के साथ करते हैं और अपना पूरा ध्यान हम स्वाधिष्ठान चक्र पर ध्यान केंद्रित करते हैं। इसके जागृत होने पर हमारे अंदर अविश्वास, क्रूरता, घमंड, आलस्य, इन सभी से हमें मुक्ति मिल जाती है। जो अगला जो चक्कर है हमारा वह है मणिपूरक चक्कर। इसका उच्चारण हम रे के साथ करते हैं। अपना पूरा ध्यान हम मणिपूरक चक्र पर ध्यान केंद्रित करते हैं। इसके जागृत होने पर हम एक तरह से आत्मविश्वास हमारे अंदर आता है और हम एक पॉजिटिव इंसान बन जाते हैं। हम कोई भी कार्य कार्य करते हैं तो हम उसको पूरे आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं और उस कॉन्फिडेंस के साथ हमें एक अंदर पॉजिटिविटी रहती है, जिससे वह कार्य हमारा सफल हो जाता है। जो अगला जो चक्कर है अनाहत चक्कर, इसका उच्चारण हम यह के साथ करेंगे और अपना पूरा जो ध्यान है हम यहाँ पर केंद्रित करेंगे, जिसको हम हर्ट चक्रा के नाम से भी जानते हैं। इसके जागृत होने पर हमारे अंदर एक तरह से कह सकते हैं सृजनशीलता आती है, सृजनशील व्यक्ति बन जाते हैं। सृजनशील से मेरा मतलब है जो व्यक्ति एक तरह से अलग तरह से सोचता है, कुछ अलग कार्य करता है, जैसे कि कोई साइंटिस्ट या कह सकते हैं कोई लेखक जिसकी सोचने की क्षमता अलग है, हटकर है, वह कुछ अलग कार्य करता है। एक वह कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेता है अच्छे तरीके से, उसको हम सृजनशील व्यक्ति बोलते हैं। जो अगला जो है हमारा विशुद्धि चक्कर, इसका उच्चारण हम है के साथ करते हैं और ये हमारा गले में स्थिर होता है, जिसको हम थ्रोट चक्रा के नाम से भी जानते हैं। इसके जागृत होने पर हमारे अंदर किसी भी मौसम कोई प्रभाव नहीं है, हम भूख प्यास पे हमारा कंट्रोल होता है, हम बिना भूख प्यास के हम जिंदा रह सकते हैं। इसके जागृत होने के बाद हमारा मौसम पे हमारे शरीर पर कोई प्रभाव नहीं रहता है। जो अगला जो चक्कर है आज्ञा चक्कर, जिसका जिसको हम थर्ड आई के नाम से भी जानते हैं, इसके जागृत होने पर हम देखते हैं हम एक बहुत तरह से ज्ञानी व्यक्ति बन जाते हैं, जिसको हम महापुरुष भी कह सकते हैं। इसके जागृत होने पर हम देखते हैं कि वह आदमी हर चीज़ को महसूस कर सकता है, जो भी भविष्य में होने वाला है उसको पहले से ही है पता होती है, वह एक महापुरुष कहलाता है। और जो हमारा लास्ट चक्कर है सहस्रार चक्कर, जिसको हम क्राउन चक्रा के नाम से भी जानते हैं, इसके जागृत होने पर हम कह सकते हैं हमने एक तरह से भगवान को पा लिया जाए। अगर हमारी चेतना और आत्मा यहाँ तक पहुँच जाती है, या ऊर्जा हम कह सकते हैं यहाँ तक हमारी ऊर्जा अभ्यास के साथ पहुँच जाती है, तो हम कह सकते हैं एक तरह से हमने महानिर्वाण या कह सकते हैं महासमाधि में हम प्रवेश कर लेते हैं, इसको हम जीवन और मृत्यु से पार हो जाते हैं। हम कह सकते हैं कि उसका संसार से कोई मतलब नहीं रहता है, दुनिया मोह माया से उसका व्यक्ति से कोई संबंध नहीं होता है। तो हमें देखा जैसे हम है तो हम कह सकते हैं कि हम महानिर्वाण को प्राप्त कर लेते हैं क्राउन चक्रा में प्रवेश करने के बाद। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ कैसे जागृत करते हैं मैंने इसको आपको क्लियर कर दिया। ध्यान से सुनने के लिए आप सभी को मैं हाथ जोड़कर धन्यवाद करता हूँ।